हमसे कहा गया है fill in the blanks to complete the equation that describes the diagram. तो यहाँ पर हमारे पास एक नंबर लाइन का diagram है और यहाँ पर नीचे एक इक्वेशन के लिए हमारे पास एक नंबर है और कुछ बॉक्सेस हैं। तो हमें इस इक्वेशन को इस diagram के अकॉर्डिंग भरना है। तो चलिए देखते हैं। तो ये हमारी नंबर लाइन दे रखी है और ये नंबर लाइन हॉरिजॉन्टल ना होकर वर्टिकल है, यानी कि ज़ीरो के ऊपर वाले सभी नंबर्स पॉजिटिव नंबर्स को रिप्रेजेंट करते हैं और इस ज़ीरो वाले मार्क के नीचे के सभी नंबर्स नेगेटिव नंबर्स को रिप्रेजेंट करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि हमारे पास क्या है। ये है ज़ीरो और यहाँ पर एक एरो है जो ज़ीरो से शुरू होती है और नीचे के डायरेक्शन में मूव करती है और ये कितना नीचे जा रही है? वन, टू, थ्री, फोर। ये ज़ीरो से फोर नीचे जाती है, यानी कि ये पॉइंट इंडिकेट करता है नेगेटिव फोर को। तो हम हैं अभी नेगेटिव फोर पे, जो कि हमारे इक्वेशन में हमें दे रखा है नेगेटिव फोर। और फिर नेगेटिव फोर जहाँ ख़त्म होता है, जहाँ पे ये इस एरो का टिप है, ठीक वहीं से हमारी दूसरी एरो शुरू होती है और ये भी नीचे की तरफ मूव कर रही है, यानी कि हम नेगेटिव फोर में एक नेगेटिव नंबर ऐड कर रहे हैं, क्योंकि हमारी ये एरो भी नीचे की तरफ जा रही है। तो हम कितना ऐड कर रहे हैं नेगेटिव फोर में? ये है one, two, three, four, five, six. तो हम नेगेटिव फोर से शुरू कर कर सिक्स यूनिट्स नीचे जा रहे हैं, यानी कि हम नेगेटिव सिक्स आगे बढ़ रहे हैं। ये वाली एरो रिप्रेजेंट करती है नेगेटिव सिक्स को, यानी हम नेगेटिव फोर में ऐड कर रहे हैं नेगेटिव सिक्स को। तो ये बराबर होगा negative four plus negative six के। और हम फाइनली कहाँ पहुँचते हैं? ये है नेगेटिव एट, ये नेगेटिव नाइन और ये होगा नेगेटिव टेन वाला मार्क, क्योंकि यहाँ पर हर एक मार्क के बीच के डिस्टेंस वन यूनिट के बराबर है। तो ये वाला मार्क जहाँ पे हम फाइनली पहुँच रहे हैं, ये रिप्रेजेंट करता है नेगेटिव टेन को। तो negative four plus negative six बराबर है नेगेटिव टेन के। इसे चेक कर लेते हैं। जी हाँ, ये ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर फिर से हमारे पास एक नंबर लाइन है और इसे डिस्क्राइब करता हुआ हमें एक इक्वेशन लिखना है। चलिए शुरू करते हैं। हम हैं अभी ज़ीरो पे और ज़ीरो से एक एरो नीचे की तरफ बढ़ रही है, यानी कि ये एरो जहाँ कहीं पर भी ख़त्म होती है वो पॉइंट एक नेगेटिव नंबर को रिप्रेजेंट करेगा। तो ये कितना होगा, चलिए देखते हैं। यहाँ पर दो मार्क्स के बीच की जो डिस्टेंस है वो वन यूनिट के बराबर है। तो ये है ज़ीरो, ये है वन, यहाँ पर आएगा टू। तो हम कह सकते हैं कि ये जो पॉइंट है ये ज़ीरो के दो यूनिट नीचे है, यानी कि ये रिप्रेजेंट करता है नेगेटिव टू को, और नेगेटिव टू तो हमारे इक्वेशन में पहले से दिया हुआ है।
और साथ ही साथ यहाँ पर नेगेटिव टू के बाद एक माइनस साइन है, यानी कि हमें नेगेटिव टू में से कुछ सब्ट्रैक्ट करना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर नेगेटिव टू के आगे हमारी दूसरी एरो शुरू होती है, जो कि फिर से नीचे के डायरेक्शन में जा रही है। और ये कितने यूनिट्स नीचे जा रही है? वन, टू, थ्री, फोर। तो हम नेगेटिव टू से शुरू करके फोर यूनिट्स नीचे जाते हैं, यानी कि हम नेगेटिव टू में नेगेटिव फोर ऐड कर रहे हैं। और नेगेटिव टू में नेगेटिव फोर ऐड करने का मतलब है कि मुझे नेगेटिव टू में से फोर सब्ट्रैक्ट करना है। यहाँ पे अगर मैं फोर लिख देती हूँ तो ये बराबर हो जाएगा नेगेटिव टू माइनस फोर के बराबर, जो कि दरअसल नेगेटिव टू में नेगेटिव फोर को ऐड करने के ही बराबर होता है। तो फाइनली हम कहाँ पहुँच रहे हैं? ये है नेगेटिव फोर, ये नेगेटिव फाइव होगा और ये होगा नेगेटिव सिक्स के बराबर। तो नेगेटिव टू माइनस फोर या फिर negative two plus negative four ये बराबर होता है नेगेटिव सिक्स के, और ये भी सही है। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं। राइट एन एडिशन इक्वेशन और अ सब्ट्रैक्शन इक्वेशन। यहाँ पे हमें एक चॉइस दे रखी है टू डिस्क्राइब द diagram. ये है हमारी नंबर लाइन और हमें इसे एक इक्वेशन में डिस्क्राइब करना है। चलिए करते हैं। यहाँ पर है ज़ीरो और हम ज़ीरो से ऊपर चल रहे हैं, यानी कि हम यहाँ पर एक पॉजिटिव नंबर पे पहुँचेंगे। तो हम कहाँ पहुँच रहे हैं चलिए देखते हैं। ये है वन, ये है टू, तो हम ज़ीरो के टू ऊपर हैं, यानी कि हम हैं अभी पॉजिटिव टू पे। हम हैं अभी पॉजिटिव टू पे। इसे मैं सिर्फ टू भी लिख सकती हूँ, तो मैं इसे टू लिख दूंगी, ठीक है। तो जहाँ पे हमारी ये एरो खत्म हो रही है वहां से हमारी ये वाली एरो शुरू होती है, और यहाँ क्योंकि ये एरो नीचे की तरफ बढ़ रही है इसलिए हम टू में से इसे घटाएंगे। तो ये कितना है चलिए पता लगाते हैं। ये है one unit, two, three, four unit के बराबर, और क्योंकि ये नीचे की तरफ जा रही है इसलिए हम टू में से इसे सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो इसे हम लिख सकते हैं टू माइनस फोर। तो टू माइनस फोर कितने के बराबर होता है इसका भी पता हम यहाँ से लगा सकते हैं। तो हमारी ये एरो ये फाइनली जहाँ पे ये जिस पॉइंट को इंडिकेट कर रही है ये हमें हमारा आंसर दे देगा। तो चलिए देखते हैं। तो ये वाला मार्क है ज़ीरो, इसके नीचे होगा नेगेटिव वन और ये है नेगेटिव टू। तो हम कह सकते हैं कि टू माइनस फोर ये बराबर होता है नेगेटिव टू के। तो ये हमारी इक्वेशन हो गई जो इस नंबर लाइन को रिप्रेजेंट करती है। और हमने अपनी इस इक्वेशन को सब्ट्रैक्शन फॉर्म में लिखा है, लेकिन हम इससे चाहें तो एडिशन इक्वेशन के फॉर्म में भी लिख सकते हैं। यहाँ पे अगर हम चाहें तो टू माइनस फोर को हम ऐसे लिख सकते हैं, इसे हम टू प्लस टू प्लस नेगेटिव फोर भी लिख सकते हैं। Two plus negative four equals to negative two. तो चलिए इसे चेक करते हैं। हाँ, ये सही है और एक आखिरी सवाल और करेंगे हम। Fill in the blanks to complete the equation that describes the diagram. तो यहाँ है ज़ीरो और हम ज़ीरो से लेफ्ट मूव कर रहे हैं और हम पहुँच रहे हैं नेगेटिव फोर पे। तो नेगेटिव फोर तो यहाँ पहले से दिया हुआ है और फिर नेगेटिव फोर से हमारी दूसरी एरो शुरू हो रही है जो भी लेफ्ट डायरेक्शन में मूव कर रही है। इसका मतलब है कि हमें नेगेटिव फोर में ये वाली एरो ऐड करनी है। तो ये एरो कितनी है? ये है वन यूनिट और ये है टू यूनिट्स के बराबर। तो यहाँ पर हम टू यूनिट्स ऐड करेंगे नेगेटिव फोर में, लेकिन क्योंकि ये एरो लेफ्ट डायरेक्शन में मूव कर रही है जीरो के, इसलिए ये नेगेटिव होगी, यानी कि ये एरो रिप्रेजेंट करती है नेगेटिव टू को। तो यहाँ पर हमें नेगेटिव फोर में ऐड करना है नेगेटिव टू को और फाइनली हमें कितना मिलेगा? तो ये है नेगेटिव फोर, ये होगा नेगेटिव फाइव और ये होगा नेगेटिव सिक्स के बराबर। तो negative four plus negative two ये बराबर होता है नेगेटिव सिक्स के। तो चलिए इसे चेक कर लेते हैं। हाँ, हमने ये भी सही कर लिया और ये हमने पूरा कर लिया।